मीन राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आप लोगों का हमारी यूट्यूब चैनल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आज बात करने वाले हैं मीन राशि वालों की साढ़े साती कब तक रहेगी, वर्तमान समय में आपके जीवन में क्या चल रहा है और आगे क्या होगा। आपकी राशि में 2025 में शनिदेव आने वाले हैं तो आपके साथ क्या हो सकता है। दोस्तों, व्यक्ति के जीवन में जब भी शनिदेव की ढैया, साढ़े साती, महादशा या फिर शनिदेव बकरी अवस्था में आ जाते हैं तो सबसे ज़्यादा परेशानी आती है, सब ज़्यादा मेहनत भी करवाते हैं, खर्च भी करवाते हैं। साथ ही व्यक्ति को आर्थिक रूप से, मानसिक और शारीरिक रूप से इतना परेशान कर देते हैं कि उसके समझ में नहीं आता कि करें तो क्या करें, कहाँ जाएं, क्योंकि रास्ता निकालना बड़ा मुश्किल नज़र आता है। जैसा कि आप जानते हैं कि ढैया ढाई साल की होती है तो साढ़े सात ही साढ़े सात वर्ष की होती है, तो वहीं शनि की महादशा उन्नीस वर्ष की होती है। बकरी चाल हर वर्ष एक सौ चालीस दिनों से लेकर एक सौ बयालीस दिनों के लिए होती है। जब शनिदेव बकरी अवस्था में होते हैं तो यह समय भी बहुत मुश्किल माना जाता है, खासकर उन लोगों के लिए जिनका ढैया, साढ़े साती या महादशा चल रही हो। मीन राशि के दोस्तों, वर्तमान समय में शनिदेव बकरी अवस्था में गोचर कर रहे हैं, जो कि उनतीस जून दो हज़ार चौबीस से बकरी हैं और पंद्रह नवंबर दो हज़ार चौबीस तक बकरी ही रहेंगे। इस समय मीन राशि के जातकों पर कुछ ज़्यादा ही परेशानियां चल रही होंगी। व्यापार व्यवसाय में बहुत खास स्थिति नहीं देखने को मिल रही होगी। नौकरी और कार्य क्षेत्र में समस्या अलग से नजर आ रही होगी। नई नौकरी मिलने में परेशानी हो रही होगी। जीवन साथी के साथ संबंध खराब हो सकते हैं या फिर जीवन साथी के स्वास्थ्य में दिक्कत हो सकती है। सरकारी कामों में रुकावट और बाधा देखने को मिल रही होगी। जिससे पैसा लेना है वह आजकल आजकल कर रहा होगा। उलझने सुलझने के बजाय और भी ज़्यादा बढ़ रही होंगी। व्यक्ति मानसिक रूप से परेशान चल रहा होगा। यह सारी परिस्थितियां होती हैं जब शनिदेव बकरी होते हैं। मीन राशि के दोस्तों, सत्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को शनिदेव कुंभ राशि में प्रवेश किए थे, तभी से इस राशि में गोचर कर रहे हैं। अब शनिदेव का अगला गोचर उनतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस को होगा, जहां पर वह आपकी राशि यानी मीन राशि में प्रवेश करेंगे। मीन राशि में शनिदेव दो हज़ार अट्ठाईस तक विराजमान रहेंगे। मीन राशि के दोस्तों, आप लोगों का शनि साढ़े साती का पहला चरण चल रहा है। अब उनतीस मार्च दो हज़ार पच्चीस से दूसरा चरण शुरू हो जाएगा। दूसरा चरण साढ़े साती में सबसे खराब चरण माना जाता है। मुख्यतः साढ़े साती के तीन चरण होते हैं। जो शनिदेव के साढ़े साती का पहला चरण होता है उसमें शनिदेव जातक की आर्थिक स्थिति को बिगाड़ के रख देते हैं, मानसिक स्थिति को खराब करते हैं। जब शनिदेव पहले चरण में प्रवेश करते हैं तो जातक के मस्तिष्क पर सवार होते हैं और सबसे पहला काम दिमाग को घुमा देते हैं, दिमाग को स्थिर नहीं रहने देते, गलतियों पर गलतियां करवाते हैं। इस स्थिति में व्यक्ति पर सेहत पर सबसे ज़्यादा असर पड़ता है, आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है, मानसिक तनाव के साथ साथ नींद से जुड़ी समस्या भी उत्पन्न हो, हो जाती है। इस समय में जातक जो भी फैसला लेता है वह फैसला गलत साबित होता है और पूरे परिवार को भारी कीमत चुकानी पड़ती है। समाज में बदनामी होने का डर बना रहता है। जातक के मित्र ही उसको धोखा देते हैं, अपने ही लोग पीठ पीछे षड्यंत्र करते हैं। नौकरी कार्य क्षेत्र में जातक सहकर्मियों के द्वारा या फिर अपने अधिकारियों के द्वारा गलत रूप से फंसाया जाता है। यह सारी परिस्थितियां जब भी शनि की साढ़े साती की शुरुआत होती है तो देखने को मिलती है।
दोस्तों, अगर शनिदेव के दूसरे चरण की बात की जाए तो 29 मार्च 2024 से आपका शुरू होने वाला है। तो इस चरण में जातक को अपने जीवन में आर्थिक और पारिवारिक समस्याओं का सबसे ज़्यादा सामना करना पड़ता है। दूसरे चरण में रिश्तेदार बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, कष्ट देते हैं। जातक को परिवार से दूर लंबी यात्राओं पर जाना पड़ सकता है, यानी जातक अपने घर परिवार को छोड़कर कहीं बाहर जाने की स्थिति में आ जाता है। शारीरिक रोग के साथ ही मानसिक तनाव भी जातक को झेलना पड़ता है। छोटे से कार्य करने के लिए भी सामान्य से अधिक प्रयास करने पड़ते हैं, लेकिन फिर भी इसकी कोई गारंटी नहीं है कि वह कार्य आपका बन जाएगा। ऐसा लगता है कि पंद्रह या बीस दिनों में काम बन जाएगा, लेकिन वह काम बनता नहीं है। कोई न कोई अड़चन और बाधा आ जाती है। इस स्थिति में परिवार, मित्र, रिश्तेदार सभी एक एक करके जातक का साथ छोड़ना शुरू कर देते हैं। इस दौरान जातक की वैवाहिक स्थिति खराब हो जाती है, यहाँ तक कि तलाक लेने की नौबत भी आ जाती है। साझेदारी वाले कामों में नुकसान उठाना पड़ता है, पार्टनर धोखा देता है या भाग जाता है। इस दौरान पेट से संबंधित बीमारियां, खासकर गर्दन के नीचे और नाभि के ऊपर के हिस्से में सबसे ज़्यादा तकलीफ देखने को मिलती है, क्योंकि शनिदेव दूसरे चरण में आपके पेट में स्थित होते हैं। मीन राशि के दोस्तों, जब शनिदेव आपकी राशि से निकलकर मेष राशि में चले जाएंगे 2028 के बाद, तो आप लोगों का तीसरा और आखिरी चरण शुरू होगा। अंतिम चरण में जातक की सुख सुविधाओं का लगभग अंत हो जाता है। आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया वाले हालात नजर आते हैं। नौकरी और व्यापार लगभग खत्म होता नजर आता है। सेहत से जुड़ी परेशानियां सबसे ज़्यादा परेशान करती हैं। संतान से वाद विवाद इस दौरान बढ़ जाता है। अगर मान लीजिए संतान नहीं है तो पिता से अनबन और मतभेद बढ़ जाते हैं। इस दौरान नया मकान बनवाना सबसे ज़्यादा परेशानी उत्पन्न करता है। इस चरण में शनिदेव पाँव में निवास करते हैं तो आपको भाग दौड़ बहुत ज़्यादा करवाते हैं, पैर से संबंधित समस्या देते हैं, किसी प्रकार का रोग हो जाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा, चोट चपेट लग जाएगी या बात होने की संभावना बन जाएगी। यानी सब ज़्यादा नुकसान इस दौरान पैरों को होता है। इस चरण में आय के साधन लगभग बंद से हो जाते हैं। इस दौरान लिया गया कर्ज और लोन व्यक्ति को और भी ज़्यादा परेशानी में डाल देते हैं। मीन राशि के दोस्तों, वर्तमान समय में आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही है उसका कुछ न कुछ हल 15 नवंबर के बाद मिलना शुरू हो जाएगा। जैसे ही शनि मार्गी होंगे आपके जीवन में बहुत कुछ चीज़ें बेहतर होना आरंभ हो जाएंगी। ऐसे तो नहीं कह सकते कि सारी चीज़ें अच्छी हो जाएंगी, लेकिन 15 नवंबर 2024 के बाद आने वाला समय बेहतर नजर आएगा। आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। अगर कहीं पैसा फंसा हुआ है तो पैसा वापस मिलने की संभावना बन जाएगी। पति पत्नी के संबंध अगर खराब चल रहे हैं तो अच्छे होने की स्थिति में आ जाएंगे। बच्चों के साथ संबंध अच्छे होंगे, आय के साधन बनेंगे। कार्य क्षेत्र और नौकरी या व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। खासकर सरकारी कार्यों से लाभ की प्राप्ति होगी। जिन लोगों के साथ आपका किसी प्रकार का मनमुटाव चल रहा था उनके साथ में मैत्रीपूर्ण संबंध बनेंगे। मानसिक परेशानी से कुछ हद तक छुटकारा मिलेगा। कुल मिलाकर आपका जीवन अभी से बेहतर नजर आएगा।
मीन राशि के दोस्तों, अगर आपकी जन्म कुंडली में शनिदेव की स्थिति अच्छी है तो आपको शनि से किसी भी प्रकार से डरने की ज़रूरत नहीं है, चाहे दूसरा चरण आ जाए या तीसरा चरण, आपके साथ कुछ भी ऐसा नहीं होने वाला है जो अच्छा ना हो। लेकिन अगर स्थिति खराब है तो जो भी आपको शनिदेव के बारे में बताया जा चुका है, इन सारी स्थितियों से आपको निपटना पड़ेगा और यह सारी परेशानियां और मुसीबतें एक एक करके आपके जीवन में जरूर आएंगी। इन मुसीबतों से आपको दो चार होना पड़ेगा। अगर आपको साढ़े साती से ज़्यादा परेशानी है तो आपको एक बार अपनी जन्म कुंडली ज़रूर दिखानी चाहिए कि शनिदेव आपकी किस राशि में किस स्थिति में बैठे हुए हैं, तो किस प्रकार का आपको फल देंगे। वैसे अगर देखा जाए तो साढ़े साती शनि महादशा या शनि की ढैया का कोई भी ऐसा उपाय नहीं है यह चीज़ एकदम से ठीक हो जाए, क्योंकि ग्रह है अपना असर जरूर दिखाते हैं, वह कभी नष्ट नहीं हो सकते। लेकिन उपाय करने से कुछ हद तक सुकून मिलता है। परेशानियां आती तो हैं लेकिन बहुत बड़े रूप में नहीं आती। उन परेशानियों का हल हल करना आपके लिए थोड़ा आसान हो जाता है। दोस्तों, शनिदेव का सटीक उपाय है कि अपना आचरण सही रखें। अगर आप अपना आचरण सही रखते हैं तो शनिदेव आपको इतना परेशान नहीं करेंगे। तो आइए कुछ उपायों के बारे में जान लेते हैं। इन नियमों का पालन आपको बड़ी मजबूती के साथ करना चाहिए। दोस्तों, पहला नियम कहता है कि शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष को जल दें और उसमें शाम के समय में दिया जलाएं। यह आपको नियमित तौर पर अपनाना होगा। साथ ही गाय, कुत्ता, कौवा इन तीनों को रोटी खिलाएं। अंधे लोगों को समय समय पर भोजन कराते रहें या तो उन्हें काले कपड़े दान करते रहें। साथ ही शनि मंदिर में शनि से जुड़ी वस्तुएं दान करते रहें। कम से कम ग्यारह शनिवार को शनि मंदिर में छाया दान करें और कम से कम ग्यारह, इक्कीस या इक्यावन शनिवार के दिन आप व्रत रखें। व्रत में सिर्फ आप उड़द की दाल की खिचड़ी खाएं। साथ ही सफाई कर्मी, मजदूर और विधवाओं को कुछ न कुछ देते रहें और इन लोगों का सम्मान करें। हनुमान जी की हनुमान चालीसा का पाठ करें। मंगलवार से नित्य प्रारंभ करें और हनुमान चालीसा का पाठ करें और बजरंग बाण का पाठ करें। यह आपके लिए रामबाण साबित होगा। साथ ही शराब ना पिएं, मांस ना खाएं, ब्याज का धंधा ना करें और ना ही झूठ बोलें। पराई महिलाओं पर बुरी नज़र ना डालें। गरीबों मजदूरों को आप परेशान ना करें, उनका पैसा ना खाएं। अपने कर्मों को शुद्ध बनाकर रखें, शनिदेव आपको ज़्यादा परेशान नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, ये थी आप लोगों के बारे में जानकारी मीन राशि के। आपको जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।